दोस्तों हमारे चैनल gyan bhandhar में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जानेंगे भगवान राम ने Kalyug के बारे में हनुमान जी को क्या बताया था। लेकिन दोस्तों इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल में जो बेल आइकन है उस पर प्लीज क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों हिंदू धर्म को बहुत ही प्राचीन धर्म माना जाता है। हिंदू धर्म को सनातन धर्म भी कहा जाता है और यह धर्म कितना प्राचीन है इसके बारे में आज तक कोई भी नहीं बता पाया है। हिंदी लेखों के अनुसार इस धर्म में 33 कोटि देवी देवताओं का जिक्र मिलता है। उन्हीं देवी देवताओं में से एक है भगवान राम। माना जाता है कि भगवान राम विष्णु के 10 अवतारों में से 7वें अवतार है। भगवान राम के बारे में और उनके राजपाट के बारे में हम सभी ने जरूर सुना पढ़ा होगा। भगवान राम ने अपने पिताजी के एक बार कहने से पूरा राजपाट छोड़कर 14 वर्ष का वनवास अपना लिया था। हम सभी इस बात को जानते हैं कि जब भगवान राम अपने पिता raja dashrath की आज्ञा को पूरा करने के लिए जंगलों की तरफ गए थे तो उन्हीं जंगलों में रावण ने भगवान राम की धर्मपत्नी seeta का हरण कर लिया था। माता seeta का हरण करने के बाद रावण उन्हें अपने साथ अपनी लंका में ले गया था, जिसके बाद से रावण ने अपनी मृत्यु का आभास कर लिया था। आज हम आपके सामने ramayan काल का एक ऐसे वाक्य का जिक्र करने जा रहे हैं जिसके बारे में आपने शायद ही कभी सुना होगा। हम सभी इस बात को जानते हैं कि जब रावण माता seeta का हरण करके अपने सोने की लंका में ले गया था, जिनकी तलाश करते करते भगवान राम वहां तक पहुंच गए थे। जब भगवान राम रावण की लंका की ओर निकले तब उनकी सबसे बड़ी परेशानी थी लंका के चारों ओर मौजूद समुद्र को पार करना। आज हम आपके सामने भगवान राम से जुड़े जिस वाक्य का जिक्र करने जा रहे हैं वह वाक्य ramayan काल के दौरान ram setu के निर्माण से जुड़ा हुआ है। बता दें कि जब भगवान श्री राम ने ram setu के निर्माण के लिए समुद्र देव से मदद मांगी थी तब समुद्र देव ने कहा कि आपकी सेना में मौजूद दो सैनिक nal aur neel ऐसे हैं जिनको आस पुल के निर्माण की पूरी जानकारी है। समुद्र देव ने भगवान राम से कहा कि आपकी कृपा से nal aur neel समुद्र पर सेतु बनाने के कार्य में अवश्य सफल होंगे। समुद्र देव के कहने के अनुसार भगवान श्री राम ने nal aur neel को अपने पास बुलाकर ram setu के निर्माण का कार्य सौंप दिया। ram setu के निर्माण का कार्य मिलकर nal aur neel बेहद खुश हो गए और उन्होंने अपना सौभाग्य समझकर इस सेतु का निर्माण करने लगे। इस सेतु के निर्माण के दौरान वानर और भालू मिलकर हनुमान जी को पत्थर लाकर देने लगे और हनुमान जी भी उन सभी पत्थरों पर भगवान राम का नाम लिखकर nal aur neel को देते रहे। इसके बाद nal aur neel दोनों ही अपने ज्ञान के अनुसार उन सभी पत्थरों को समुद्र के अंदर रखते चले गए और धीरे-धीरे ram setu का निर्माण होता गया। इस दौरान सबसे हैरानी की बात यह थी कि समुद्र के अंदर जितने पत्थर भी पत्थर डाले जा रहे थे वह समुद्र की सतह पर रहे थे। इन पत्थरों को तैरता देख वहां मौजूद सभी बहुत ही हैरान हुए। इस पूरी प्रतिक्रिया को देखकर भगवान श्री राम ने प्रसन्न होकर हनुमान जी से Kalyug की कुछ बातें कही थी। भगवान राम ने कहा था कि hanuman Kalyug महाभयंकर होगा।
उस युग में सभी प्राणी पाप के गर्भ में डूबे होंगे। अन्य युग में तो अच्छे बुरे सभी प्रकार के लोग होंगे, लेकिन Kalyug में अधिकतर बुरे लोग ही होंगे। उस समय में ram नाम से ही लोगों का उद्धार होगा। इस ram नाम की ध्वजा को फहराने का काम तुम्हें अर्थात hanuman.